नमस्कार साथियों मैं डॉक्टर रिचा वाशने संभफ निचर क्यूर हॉस्पिटिल से साथियों आजकर जो हमारा टॉपिक है वो है अमर्जनसी पॉइंट्स जी हां साथियों अमर्जनसी में कभी भी कोई भी पढ़ सकता है तो यह कुछ टिप्स हैं अक्यूपिशर की का पॉइंट्स यानि कभी भी कोई भी बेहोश हो सकता है हम जनरली पानी की चीटे डाल देते हैं उसके उपर यदि कभी पानी भी अवलेबल ना हो तो ऐसे केस में हम क्या करें एक बहुत अच्छा एमर्जनसी पॉइंट्स है बेहोश हुए विक्ति को होश में लाने का व अब आप कसकर स्टिमूलेट करेंगे इस पॉइंट को क्लॉकवाई और अंची क्लॉकवाई तो देखेगा कि जो विक्ति बेहोश हो गया था वो होश में आ जाएगा इसके अलावा यदि इतने से भी होश में ना आए तो एक पॉइंट और है यह पॉइंट हमारे पैरों म हैं देखें वो डाइग्राम में दिखा रही हूँ इस पॉइंट का नाम है के वश में आ जाएगा तो टो टो पॉइंट से वाले विक्ति को होश में लाने के लिए माक्सिमम तो इसे से होश में आ जाएंगे तो कि एक्चुली कारण होता है हाई बीपी के वज़े से कोई बिहोश होता है कुछ लोग लो बीपी की वज़े से बिहोश होते हैं अब कारण तो आपको नहीं पटा एक सामाने से व्यक्तिवीखोश में आ जाएगा दोसरी बात करते हैं साथियों यदे कभी आप भोजन कर रहे हैं जन्रली कहा जाता है कि हम बात करते हैं खाना खाएंगे तो अक्सर जो बोजन का कण है वो हमारी श्वासनली जिसे हम सास ले रहे हैं उसमें चला जाता है अब जब श्वासनली में अनकड चला गया तो क्या होगा हमें तेजी से धस्का आएगा हम सास नहीं ले पाएंगे क्योंकि कड़ फसा है और तेजी से धस्का आएगा वो धस्का इतना ज नहीं ले पाई तो ग्यत्थ हो जाएगी लेकिन हम पीट कपता पाते हैं बहुत कुछ करते हैं उसके लिए देख बहुत अच्छा emergency point आएंगे small finger small finger की जो tip है टेप उफ देख जब small finger नेल के तरफ की आप कस कर कस कर ट्विस्ट करना है आप left side की भी right side की भी कर सकते हैं आप कस कर जब small finger को ट्विस्ट करेंगे तो देखेगा कि जो अनका कड़ श्वास नली में चला गया था वो निकल जाएगा और normal breathing हो जाएगी व्यक्ति की और वो ठीक से फिर से सास देने लग जाएगा यह बहुत urgency point है इसको जरूर आप याद रखें तीसरा साथियों कब भी ऐसो होता है कि हम नहारे होते हैं और पानी हमारे कान में चला जाता है या बारिश के समय में जो छोटी छोटे महीन महीन कीड़े हैं वो हमारे कान में चले जाते हैं अब क्या करें दिक्कत तो है पानी भी कान मे जो कीड़ा चला गया है उसको कैसे निकालें जिस कान में लेफ्ट ये राइट जिस कान में कीड़ा गया है या पानी गया है उस कान में जो ये वहला point है आप कान की तरफ आए लेफ्ट साइड में गया है तो जो ये point है इसको आप कसकर दबाएंगे कसके दबाएंगे और ठोड़ा सा किर्चा कर लेंगे अपने कान को ताकि जो पानी गुया हुआ है पानी आढ जाएगा यह केड़ा गए हुआ है किड़ा बहर आ स्यम्म वही चीज हमें राइट signature करने दितरे राइट signature के कान में हमें कोई चला गया या पानी चला गया तो बही सब्सक्राइब करेंगे और जो भी हमारा कीड़ा गया है या पानी गया हुआ हो पूरा का पूरा हमारा निकल जाएगा तो है ना इमर्जेंसी पॉइंट इसके लवास आती हो एक पॉइंट है इदी बाइदी वे एंजाइना की बात नहीं कर रहे हूं हाट फेलियर की बात कर हाँ है बगती को तू खोश नहीं ही रहेगा जब हाँघ फेलियर हो जाएगा आसे में आपको क्या प्रणा है जो स्मॉल टिप है इसमॉल फिंगर की जो टिप है इसको आपको कस की जितना भी आप कसके दबा सकते हैं दातों से इसको कसके दबा दीजिए भिलकु बिलकु यासे निशान बन जाएं बिल्कुल चिंता मत करीं आप किसी की जंदेगी बचा रहे हैं यह समझ लीजिए ठीक है यह एक्चुली हार्ट का लिव ड्रेनच पॉइंट है डॉक्टर और वॉल का पॉइंट है हार्ट का लिव ड्रेनच पॉइंट है करने में कुछ नहीं जाता जिन्दिगी ही बचा लेंगे आप किसे की तो मैं बता रहे हूँ लेफ्ट साइट का करेंगे तो जदा बैनिफिशियल होगा लेफ्ट या राइट मेंसे निकले हैं लेफ्ट का करें और कस कर दबा दें मरीज का जिसको आपको लगता है कि यह चीज़ हुई है कस कर हाथों की उंगलियां और दसो पैरों की उंगलियां इनके सबके टिप्स जैसे यह अंगुठा अंगुठा का टिप यह हुआ इंडेक्स फिंगर, इंडेक्स फिंगर के टिप ये हुई, मिडल फिंगर इसके टिप ये हुई, रिंग फिंगर इसके टिप ये हुई, स्मॉल फिंगर इसके टिप ये हुई, ऐसे ही सभी सारी दसो उंगलियां हातों की, दसो पैरों की, सब के टिप्स को कसकर स्टिमूलेट करना है सब उंगलियों को कसकर जब आप किस्ट करेंगे कसकर दबाएंगे तो देखेगा कि जो व्यक्ति को पारलिसस का टैक्ट पड़ रहा था वो नॉर्मल हो जाएगा रहत मिल जाएगी यह फॉस्टेट का पॉइंट है फिर आप जाकी डॉक्टर्स को दिखाएं तो यह क पार टू लेकर भी बहुत जल्दी ही आऊंगी इसमें और फुच और एमर्जनसी पॉइंट्स टालूंगी कि जिसमें जो सब के लिए बैनिफिशल होंगे तो साथ यह वीडियो को मैं यही पर एंड कर रही हो और आप से विंती करती हूं कि आप इस वीडियो को लाइक करे अधिक से अधिक शेयर करें क्योंकि यह एक चीज़ ऐसी है कि जितनी ज़्यादा आप शेयर करेंगे तो आप मददी दूसरों की कर रहे हैं क्योंकि तब इक भी एमर्जनसी में आज़ा फॉस्टेड यह बहुत सारी चीज़े काम आ चाहेंगी किसी की जंदीगी बत सकती ह है तो जरूर मदद करें तो यह विंती है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हां हमारी यूट्यूब की यह वीजियो है इसको सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक यू